Hello everyone, welcome to GNB HONS CLASSES. आज की इस वीडियो के अंदर हम sex determination in human के बारे में बात करेंगे। ह्यूमन के केस में सेक्स डिटर्मिनेशन जो होता है उसको क्रोमोसोम ही डिटरमाइन करता है। कैसे करता है उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो सेक्स डिटर्मिनेशन यानी कि जब डेवलपमेंट के टाइम पे, यानी कि स्पर्म एंड ओवम की फ्यूजन होगा, ठीक है, तो जो जाइगोट बनेगा, डेवलपिंग जाइगोट जो है वो मेल होगा या फीमेल होगा, ये चीज़ को कौन डिसाइड कर रहा है? क्रोमोजोम डिसाइड कर रहा है, ठीक है। तो इसलिए आपको कभी-कभी questions given account of chromosomal basis of sex determination in man, इस तरीके से भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। सो देखिए, सबसे पहला चीज़ होता है कि सेक्स के प्राइमरी बायोलॉजिकल फंक्शंस क्या होता है, रिप्रोडक्शंस में पार्टिसिपेट करेगा। एक मेल हो या तो एक फीमेल हो, ठीक है, ये दोनों के केस में क्या होता है, सारे सारे चीज़ें इक्वल होता है, बस सेक्स ऑर्गन की तो ही डिफरेंसेस रहता है। फीमेल है तो ओवरी देखने को मिलेगा, मेल है तो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन टेस्टिस देखने को मिलेगा, उसके साथ साथ उनकी सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर, और कहीं पे तो डिफरेंसेस नहीं होता है। तो इसलिए ह्यूमन के केस में जो 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स रहता है उनमें से 22 पेयर जो होता है वो दोनों सेक्स के लिए क्या रहता है, इक्वल रहता है, जिसको हम बोलते हैं ऑटोजोम्स, है ना। In case of human 23 pair chromosomes रहता है, उनमें से 22 पेयर रहता है इक्वल, और जो थर्ड ट्वेंटी थर्ड रहता है यानी कि जो लास्ट रहता है वो अलग-अलग रहता है। मेल के केस में एक्स वाई एंड फीमेल के केस में एक्स एक्स रहता है। तो इसलिए ह्यूमन की जो सेक्स डिटर्मिनेशंस होता है, उनकी जो मेल होता है वो हेटेरोगैमेटिक होता है, यानी कि जितने भी स्पर्म बनेगा 50% स्पर्म के पास एक्स क्रोमोसोम्स रहेगा और 50% के पास वाई क्रोमोसोम रहेगा, क्योंकि ये जो वाई क्रोमोसोम्स होता है वही डिटरमाइन करेगा मेल होगा या नहीं। कितने भी एक्स क्रोमोसोम्स है उसमें कोई लेना देना नहीं है, लेकिन एक ही वाई क्रोमोसोम यदि रहेगा तो ये क्या करेगा, उनको मेल बना लेगा। So in man sex is determined by its sex chromosomes. कौन डिटरमाइन कर रहा है? सेक्स क्रोमोसोम। जैसे आपको पता है एक्स एक्स रहने से फीमेल होता है एंड एक्स वाई रहने से मेल होता है, यानी कि जो वाई क्रोमोसोम होता है वो मेलनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। यदि वाई क्रोमोसोम्स नहीं है तो फीमेल बन जाएगा। ये एक बाय डिफॉल्ट प्रोसेस होता है, फीमेल बनना एक बाय डिफॉल्ट प्रोसेस होता है, लेकिन मेल कैसे बन रहा है उसके बारे में हम डिटेल्स बात करेंगे। So individual with Y chromosome जो कि डेवलप होगा मेल को, no matter how many X chromosome. मान लीजिए तीन एक्स क्रोमोसोम से एक वाई क्रोमोसोम है, बाद में कुछ क्या होगा, लेकिन इनिशियली टेस्टिस बनेगा ही बनेगा, ठीक है ना। जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर डेवलप नहीं हो सकता, लेकिन मेल ही होगा, ठीक है।
अच्छा, so Y chromosome determine the sex in human. जैसे मैंने आपको बात किया कि ऑटोजोम्स क्या होता है, सेक्स क्रोमोजोम्स क्या होता है, उसके बारे में आपको बेसिक आइडिया रहना जरूरी है, क्योंकि आपको चीज़ें समझने के लिए 23 पेयर से 22 ऑटोजोम्स रहता है एंड जो वन पेयर रहता है यानी कि ट्वेंटी थर्ड पेयर वो फीमेल के लिए एक्स एक्स एंड मेल के लिए एक्स वाई रहता है, वही चीज़ लिखा है, ठीक है। अच्छा, सेक्स डिटर्मिनेशन यदि हम ह्यूमन के बारे में बात करेंगे, जैसे आपको पता होगा, ठीक है, मान लीजिए ये एक फादर है, ठीक है, ये मदर है, ठीक है ना, मेल एंड फीमेल ऐसे हम लिख सकते हैं। तो जब भी उनकी स्पर्म प्रोडक्शन होगा यानी कि स्पर्माटोजेनेसिस प्रोसेस चलेगा, तो उनके केस में क्या होता है, स्पर्माटोजेनेसिस हो या तो ओजेनेसिस, उसमें मेयोसिस सेल डिवीजन होता है यानी कि रिडक्शनल सेल डिवीजन होता है, ठीक है। तो जितने भी स्पर्म बनेगा यहाँ पर 22 ऑटोजोम्स रहेगा, साथ ही साथ एक्स एक एक्स क्रोमोजोम, क्योंकि 22 ऑटोजोम्स एक्स वाई रहने तो मेल हुआ है ना, तो इसलिए तो फादर है, मेल है। तो और जितने भी मतलब स्पर्म रहेगा 50% के पास वाई क्रोमोजोम रहेगा, लेकिन फीमेल के पास दोनों एक्स क्रोमोजोम्स रहता है यानी कि 22 ऑटोजोम्स एक्स एक्स रहता है, तो इसलिए जितने भी ओवम बनेगा सारे ओवम में आपको क्या देखने को मिलेगा, एक्स क्रोमोजोम्स, ठीक है। तो वही चीज़ लिखा है, फीमेल जो होता है होमोगैमेटिक होता है, फीमेल की सारे गैमेट में इक्वल टाइप के रहता है यहाँ पर, लेकिन 50% के पास एक्स क्रोमोजोम और 50% के पास वाई क्रोमोजोम, तो इसलिए फीमेल होमोगैमेटिक एंड मेल जो होता है हेट्रोगैमेटिक होता है। जब एक्स क्रोमोजोम वाला स्पर्म जाके एक्स क्रोमोजोम वाला ओवम के साथ फर्टिलाइज होगा तो फीमेल बन जाएगा, और जब वाई क्रोमोजोम वाला स्पर्म जाके एक्स क्रोमोजोम वाला ओवम के साथ फर्टिलाइज किया तो एक्स वाई हो गया, तो मेल बन गया, ठीक है। वही चीज़ लिखा है, नोट्स के तौर पर आप लिख सकते हो। देखिए अब मुद्दा आता है कि किस तरीके से वाई क्रोमोजोम जो होता है सेक्स को डिटरमाइन करने में हेल्प करेगा, मदद करेगा, ठीक है। पहले मैं थोड़ा आपको कुछ चीज़ें बता देती हूँ, उसके बाद हम डिटेल्स बात करेंगे। जैसे हमने देखा कि 23 पेयर ऑफ क्रोमोजोम रहता है, ठीक है, इस तरीके से, यानी कि ऐसे रहेगा 1 पेयर, 2 पेयर, 3 पेयर, ठीक है, इस तरीके से चलता चला जाएगा। तो लास्ट जो है ये एक्स है, यदि हम मेल की बात करेंगे ये वाई है, ठीक है, इस तरीके से ये एक मेल के बारे में हम बात कर रहे हूँ। जो वाई क्रोमोजोम आप देख रहे हो वो कैसे सेक्स को डिटरमाइन कर रहा है उसके बारे में बात करेंगे। वाई क्रोमोजोम की शॉर्ट आर्म, शॉर्ट आर्म को हम हमेशा पी आर्म कहते हैं, है ना, लॉन्ग आर्म जो होता है क्यू आर्म होता है। उनकी शॉर्ट आर्म में एक रीजन रहता है, उसको हम बोलते हैं एस आर वाई जीन। क्या बोलते हैं? Sex determining region in Y chromosome. S R Y की जो फुल फॉर्म होता है sex determining region on Y chromosome, समझ में आया ना, S R Y sex determining. तो वहाँ पे एक जीन, ये जीन के अंदर एक फैक्टर है जिसको हम बोलते हैं टेस्टिस डिटरमाइनिंग फैक्टर, यानी कि यदि वाई क्रोमोसोम प्रेजेंट है तो क्या बन जाएगा, टेस्टिस बन जाएगा, ठीक है। जब भी मान लीजिए मदर से ओवम आया, ये फादर से स्पर्म आया, ठीक है, ये वाई क्रोमोसोम वाला स्पर्म है, मदर की इस तरीके से एक्स क्रोमोसोम, मदर की साइड्स में जो है एक्स क्रोमोसोम ऐसे रहा है, फादर के साइड्स में भी इस तरीके से 22 आया है ऑटोसोम्स, वाई क्रोमोसोम ऐसे रहा है। तो यहाँ पे जो अनडिफरेंशिएटेड है, ऐसा तो नहीं है कि इमिडिएटली सारे सारे बन जाएगा, ये तो टाइम लेता है ना डेवलपमेंट के टाइम पे। जब अनडिफरेंशिएटेड है, अनडिफरेंशिएटेड है मतलब है कि कुछ डिफरेंशिएटेड नहीं है, ये ओवरी बनेगा या टेस्टिस बनेगा, उस टाइम की बात कर रही हूँ। उस टाइम पे क्या होता है, यदि वाई क्रोमोसोम प्रेजेंट है, यानी कि उनके फादर्स की साइड से स्पर्म, ऐसा स्पर्म के साथ फर्टिलाइज हुआ है ओवम जिसके पास वाई क्रोमोसोम है, तो ये क्या करेगा, तो ये टेस्टिस को ही डेवलप हो जाएगा अनडिफरेंशिएटेड, ठीक है, क्योंकि उनके पास वो फैक्टर है, वो अनडिफरेंशिएटेड गोनाड की जो मेडुलर रीजन है उसको टेस्टिस को बना लेगा। जब एक बार टेस्टिस बन जाएगा तो क्या होगा, देखिए, तो हमने ऐसे कुछ लिख सकते हैं कि मान लीजिए ये अनडिफरेंशिएटेड गोनाड है, अनडिफरेंशिएटेड एक गोनाड बनेगा यानी कि सेक्स ऑर्गन बनेगा, ओवरी बनेगा या टेस्टिस बनेगा वो नहीं है, ठीक है, वो पता नहीं है। अनडिफरेंशिएटेड है गोनाड, उनकी एक कॉर्टेक्स रहेगा, ठीक है ना, और मेडुला रहेगा। बीचों बीच एरिया को हम हमेशा मेडुला बोलते हैं और पेरीफेरी को हम कॉर्टेक्स बोलते हैं, ठीक है, कॉर्टेक्स बोलते हैं। यदि एस आर वाई जीन है, ठीक है, मतलब कि यानी कि वाई क्रोमोसोम प्रेजेंट है, एस आर आई रीजन है, तो टेस्टिस डिटरमाइनिंग फैक्टर है, तो मेडुला क्या हो जाएगा ना, टेस्टिस को कन्वर्ट हो जाएगा। तो उनमें जो सेल्स प्रेजेंट है, इस एरिया के अंदर जो सेल्स प्रेजेंट है, उनमें से कुछ सेल सर्टोली सेल्स को डेवलप हो जाएँगे। कौन सी सेल? सर्टोली सेल को डेवलप हो जाएँगे। जब सर्टोली सेल्स बन जाएगा, ये क्या करेगा, उनके कॉर्टेक्स एरिया को इनहिबिट करेगा कि तुम फीमेल स्पेसिफिक कैरेक्टर्स, मतलब कि यहाँ पर ये anti Mullerian, anti Mullerian hormone secrete करेगा। कौन? सर्टोली सेल, है ना। Sertoli cell anti Mullerian hormone secrete करेगा, उसको ए एम एच भी हम बोलते हैं, एंटी मुलेरियन हार्मोन सिक्रेट करेगा, जो कि रिग्रेस करेगा, ठीक है ना, रिग्रेस करेगा कि तुम फीमेल, जो फीमेल की जो ऑर्गन है यानी कि जो ओवरी है उसको ना बनाओ, ठीक है। तो सर्टोली सेल की ये काम होता है, ए, एक, एक तरीके से ये ऐसे करेगा, फीमेल स्पेसिफिक कैरेक्टर को डेवलप करने नहीं देगा, ठीक है, ठीक है।
अच्छा, तो और दूसरी तरह से क्या करेगा, जो सर्टोली सेल्स है वो इंड्यूस करेगा अदर सेल्स जो है उनकी पेरीफेरी में जो अलग सेल्स होता है कि तुम लेडिक सेल बन जाओ, लेडिक सेल्स, ठीक है। सर्टोली सेल्स की दो चीज़ है, तो ये बनेगा, ये बनेगा जो वही एरिया में जो दूसरा अलग सेल होता है तो लेडिक सेल बन जाओ। एक बार जब लेडिक सेल बनेगा ये टेस्टोस्टेरोन सिक्रेट करेगा, ठीक है। वही टेस्टोस्टेरोन की दो फंक्शंस होता है। टेस्टोस्टेरोन क्या करेगा, एक तो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर को डेवलप करवाता है जब वो प्यूबर्टी टाइम पे, ये तो उनके फंक्शंस होते हैं। उसके अलावा यहाँ पे एक होता है वोल्फियन डक्ट। वोल्फियन डक्ट को ये मतलब कि इंड्यूस करेगा कि तुम जो इंटरनल ऑर्गन होता है ना, genitalia organ, internal genitalia organ जो होता है ऑर्गन, उसको डेवलप करवा लेगा, ठीक है। समझ में आए ना। यदि वाई क्रोमोजोम है, हमारे कहने की मतलब ये है, यदि वाई, ये एक्स क्रोमोजोम हो गया, ये वाई क्रोमोजोम हो गया, वाई क्रोमोजोम की जो शॉर्ट आर्म होता है इसमें एस आर वाई जीन होता है, वही एस आर जीन के पास टेस्टिस डिटरमाइनिंग फैक्टर होता है। यदि वो ये फैक्टर प्रेजेंट है, जाइगोट बनने के टाइम पे जो अनडिफरेंशिएटेड मास था उनकी मेडुला के ऊपर वो एक्शंस दिखाएगा, वही टेस्टिस डिटरमाइनिंग फैक्टर, वो टेस्टिस बन जाएगा। इस एरिया के अंदर जो सेल्स था पहले वो डेवलप हो जाएगा। सर्टोली सेल्स को, सर्टोली सेल जब बन जाएगा ये दो तरीके के काम करेगा। एक तो फीमेल को बनने नहीं देगा, फीमेल ऑर्गन बनने नहीं देगा, ये प्राइमरी फंक्शन से। दूसरा है उनकी जो आसपास में जो सेल्स था उनको लेडिक सेल्स में उन्होंने कन्वर्ट कर लिया। जब लेडिक सेल बन जाएगा टेस्टोस्टेरोन बनेगा, जब टेस्टोस्टेरोन बनेगा ये टेस्टोस्टेरोन और डाईहाइड्रोक्सी टेस्टोस्टेरोन भी होता है, उनकी दो तीन तरीके मतलब कि टाइप्स होता है। वो वोल्फियन डक्ट बना लेगा, उन वोल्फियन डक्ट को, वोल्फियन डक्ट जो रहता है उसको टेस्टिस बनाने के लिए और दूसरे जो एसेसरी डक्ट बनाने में हेल्प करेगा, यानी कि जो जेनिटलिया ऑर्गन हमने सर देखे हैं वो सब बना लेगा, ठीक है। तो आप इस तरीके से देख सकते हो। देखिए <clears throat> शॉर्ट आर्म में वाई रहता है। If S R gene is expressed then undifferentiated gonad की जो मेडुला एरिया होता है डिफरेंशिएट हो जाएगा सर्टोली सेल्स को, ठीक है। सर्टोली सेल बन गया। सर्टोली सेल जब प्रोड्यूस होगा एंटी मुलेरियन हार्मोन सिक्रेट करेगा जो कि जाके फीमेल स्पेसिफिक कैरेक्टर को डेवलप करने नहीं देगा, ठीक है। सप्रेस द मुलेरियन डक्ट, ये मुलेरियन डक्ट को, क्योंकि मुलेरियन डक्ट क्या होता है ना, थोड़ा मैं आपको बता देती हूँ। डेवलपमेंट के टाइम पे दो चीज़ होता है, ये जो है ना अनडिफरेंशिएटेड, एक होता है मुलेरियन डक्ट। मुलेरियन डक्ट यदि रहेगा ये आपका ओवरी बनाएगा, फालोपियन ट्यूब बनाएगा, ये सारी चीज़ें। और एक होता है वोल्फियन डक्ट, Wolffian duct, wolffian duct जो होता है ये टेस्टिस। वोल्फियन डक्ट आपने डब्ल्यू लिखा है ना, डब्ल्यू से ओमेन है ना, आप ऐसे याद रखिए कि डब्ल्यू लिखा है लेकिन ये मेल वाला कैरेक्टर बनाएगा। यहाँ पर मुलेरियन लिखा है, एम लिखा है, लेकिन ये फीमेल वाली चीजें जो ओवरी वगैरह है वो बना रही हैं। तो जब सर्टोली सेल एक बार बन गया, सर्टोली सेल क्या कर रहा है, anti M H anti Mullerian hormone secrete कर रहा है, जो कि फीमेल स्पेसिफिक मतलब इस डक्ट को आगे की ओर ओवरी वगैरह बनाने के लिए नहीं देगा, ठीक है। तो वोल्फियन डक्ट यदि मान लीजिए वाई क्रोमोजोम नहीं है तो इसका मतलब है कि एक्स एक्स है, दो एक्स क्रोमोजोम है, कितने भी है कोई लेना देना नहीं है। यदि वाई वाई क्रोमोजोम्स नहीं है तो ये जो रीजन है सर्टोली सेल बनेगा क्या, नहीं बनेगा, मतलब कि वाई क्रोमोजोम तो नहीं है तो टेस्टिस नहीं बनेगा, सर्टोली सेल नहीं बनेगा। यदि सर्टोली सेल नहीं बनेगा तो एंटी मुलेरियन हार्मोन तो सिक्रेट नहीं होगा। यदि एंटी मुलेरियन हार्मोन सिक्रेट नहीं होगा तो मुलेरियन डक्ट अभी डेवलप हो जाएगा, वो ओवरी बना लेगा, ठीक है, वही फीमेल स्पेसिफिक। तो ऐसे माना जाता है कि फीमेल बनना एक बाय डिफॉल्ट प्रोसेस होता है, मेल बनाने के बनाना पड़ता है, मेल को बनाना पड़ता है, लेकिन फीमेल अपने आप बन जाता है। यदि नहीं है तो वो प्रोसेस ऐसे ही चलेगा, समझ में आए ना। ये होता है sex determination in human के केस में। आई होप कि आपको वीडियो अच्छे से समझ, यदि वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।